और लख्णाओं से बड़े ख़बारे यूपी का इस्थापना दिवस से आजावद शिल्प ग्राम में कारक्रम रखा गया है कारक्रम एसेम योगी शुरकत करेंगे तीन दिनों तक चलेगा यूपी दिवस कारक्रम निवेश रोजगार और यूपी दिवस की ठीम रखी गई इस कारक्रम की खिराडियों का सम्मान भी मुखेमत की योगी आदितनात करेंगे और सम्मानित नगत पुरुसकार प्रतिक चिन प्रदान करेंगे तीन दिनों तक यूपी इस्थापना दिवस का कारक्रम आयोजित किया जाएगा कारक्रम का योजन अबद शिल्प ग्राम मे किया जाएगा कारक्रम में सीम योगी शामिल होंगे और सीम योगी खिलाडियों को सम्मानित भी करेंगे खिलाडियों को नगत पुरुसकार और प्रतीक चन प्रदान किये जाएंगे तो आज यूपी का इस्थापना दिवस है और उसके चलते यूपी के अबद शिल्प ग्राम में कई कारक्रम रखे गए हैं जहां पर मुख्यमंत्री योग्याद इतनाथ कारक्रम में शुर्कत करेंगे और यूपी के तमाम खिलाडियों को सम्मानित भी करेंगे तीन दिनों तक ये कारक्रम चलने वाला है और इसी खबर पर तमाम सारी और जानकारी के साथ में लखनों से समधाता अलोग पांडे हमारे साथ लाइब जोल गए है अलोग आज यूपी का स्थापना दिवस है लखनों के अबद शिल्प ग्राम में तीन दूनों तक इसको लेकर करक्रम चलने वाला है क्या को जानकारी बिल्कुल देखे ये यूपी का स्थापना दिवस योगी सरकार के आने के बाद ही मनाया जाने लगा और शुरू हुआ और जब पहले बार योगी सरकार आई तब से ये तै किया गया कि यूपी का स्थापना दिवस मनाया जाएगा और लगातार उसके बाद यूपी का स्थापना दिवस मनाया जाता रहा है इस बार 24 लेकर के 26 तारीक तक ये कारक्रम चलेगा यूपी स्थापना दिवास इसमें अलग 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 हिस्सों को दिखाने का काम होता है एक शोपीस बराया जाता है अवोथ शिल्प ग्राम जहां पर यूपी के अलग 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 जिलों का प्रदर्शनी लगती है जो हम One District One Product कहते हैं उस सभी तरह के चीजों को कि यूपी में कितनी यहां पे अगर कहा जाए अपॉर्चुन्टीज है यहां पे कितने ऐसे काम है ऐसे कारीगर है ऐसे कलाकार है जो की अन्न जगहों पे नहीं है तो मुख्यता यूपी को ले करके यूपी का शोपीस वहां दे होगे उनके साथ यूपी के राजपाल अनंदी बेन पटेल रहेंगे गिप्टिसियम ब्रजेश पार्ठक है और भी कई कैबिनेट के साथी साथ में रहेंगे मुख्यता यूपी का जो यह स्थापना दिवस है 24 से 26 तारीक तक रहता है बीच में सांस्कृतिक काज़क्रम के साथ यूपी रत्न सम्मान भी दिया जाता है वो लोग जोनों ने यूपी के लिए अलग लग छेत्रों में काम किया है यूपी के लिए नाम किया है और उसे देश के और विदेश के मंचों पर यूपी का नाम बढ़ाया है ऐसे लोग को सम्मानित भी किया जाता है धनराश दी जाती है और सबसे महतपूर यही है कि यूपी के अंदर कितने इसका अगर हम ग्लोबल इंवेस्टर समिट के साथ जोड़े तो इस बार उस मुद्दे को भी यूपी अस्तापना दिवर्स के साथ रखा गया है जी ट्वेंटी के संभावनाओं को भी उसमें देखा गया है क्योंकि अगर हम बरारस की बात करते हैं लखनओ की बात करते हैं आगरा नौइडा यह ऐसे छेत रहे हैं ऐसे इलाके हैं जहां पर नसर्फ निवेश की गुंजाइश है बलके यूपी के अंदर कितना पोटेंशल है इस बात को भी देखा जा सकता है और पिछले लगातार जो योगी सरकार इस बार छटा साल हम कहें चल रहा है तो यूपी के जो डेवलेपेंट है डेवलेपेंट का मॉडल है वो भी इस इन कारिक्रमों में दिखेगा उस जगह पर अवस्षिर्प ग्राम पर जो एक्जिबीशन होता है वो बहुत महत्पूर होता है वो देखने लायक होता है लोग आम लोग वहां जाते हैं उनके लिए वहां पर उठने बैठने के खाने के सांस्कृतिक कारिक्रम इन सभी तरह का जो आनंद लेने का कारिक्रम है वो भी होता है तो 24-26 तारीक तक जहां राजनेतिक कारिक्रम के रूप में हम देखते हैं कि सरकार अपना पूरा वहां विकास का मॉडल दिखाती है तो वही सामाजिक और सांस्कृतिक कारक्रम भी नजर आते है और दूसरा यूपी का पूरा एक जरोखा हमें नजर आता है और चौबिस से ये 26 तारीक तक जो कारक्रम चलता है उसे यूपी का स्थाबना दिवस के सासाध यूपी में जिस तरीके के डिफलेप्निक हो रहा है वो भी नजर आता है जी आलूग बहुत बहुत सुक्ति है आपका तुमाज़ी जानकारी के लिए तो आज यूपी का सापना दिवस है तो अब अब दिश्यूल प्रग्राम में कई तरह की कारक्रिम में रखे गए मुखे मंत्री योग्यादी तनाथ भी इस कारक्रिम में शामर होगा